Treyankush learning channel में फिर से स्वागत है आप सभी का। आज जो मैं लेकर आई हूँ वो है स्मॉलर एंड ग्रेटर। बच्चों को हम किस तरह से आसानी से स्मॉलर एंड ग्रेटर नंबर सिखाएँ, चलो वो देखते इसमें। और कुछ pictures बनाए मैंने, pictures के थ्रू मैं सिखा रही हूँ। वैसे तो स्केल के थ्रू सब सिखाते हैं, मैं भी सिखाती हूँ, लेकिन आज मैं pictures के थ्रू लेकर आई हूँ। तो चलो शुरू करते हैं। ये मैं कुछ pictures लेके आई हूँ ताकि बच्चों को आसानी समझ में आ सके और उन्हें अच्छे से समझ में आए कि स्मॉलर और ग्रेटर उनको कैसे होता है। अब जैसे यहाँ पर मैंने फोर ट्रीज़ बनाए, तो बच्चों को हम बोलेंगे सबसे छोटा ट्रीज़ कौन सा है, तो बच्चा दिखाएगा ये वाला, तो हम बोलेंगे इसका मतलब यहाँ पर आएगा वन, ये हमारा सबसे छोटा ट्रीज़ है। इसके बाद हमारा कौन सा ट्रीज़ उससे थोड़ा बड़ा है, तो बच्चा दिखाएगा ये वाला, तो हम इसे लिखेंगे ये टू नंबर पे आता है। उससे बड़ा ये वाला, तो इसे कहते हैं थर्ड नंबर थ्री। ये उससे ज़्यादा ये बड़ा, तो इसे कहते हैं फोर। इस तरह से बच्चों को हम पूछेंगे अगर कौन सा ट्रेस सबसे छोटा है, छोटा वाला ट्रेस हमेशा वन नंबर में, और जो उससे थोड़ा बड़ा है उसके बाद वाला जो नंबर आता है वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, उस वे में हम नंबर लिखेंगे। ऐसे बच्चों को अगर सिखाएंगे तो बच्चों को समझ में आएगा। जैसे कि सेकंड वाला देख लेते हैं। सेकंड वाले में मैंने जैसे दिया हुआ है, ऐसे मैंने फोर काइट्स बनाए। अब बच्चों को मैं पूछूंगी बताओ फर्स्ट नंबर किस में लिखेंगे हम लोग, वन नंबर, तो ताकि बच्चा ये पिक्चर देख के बोल सके ये सबसे छोटा है, तो यहाँ वन आएगा, वन। इसके बाद उससे बड़ा ये, तो इधर आएगा टू, इससे बड़ा ये, इधर आएगा थ्री, इससे बड़ा सबसे बड़ा ये, तो इधर आएगा फोर। इस तरह से हम उस बच्चों को ASCENDING ऑर्डर या फिर स्मॉलर नंबर सिखा सकते हैं कि छोटे से बड़े तक कैसे जाना है हमें, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ। अब हम देखते हैं नेक्स्ट वाला प्रॉब्लम। अब हम देखते हैं ग्रेटर में। अभी ग्रेटर में हम आपका बच्चों को पूछेंगे बताओ greater means bigger, greater means bigger या फिर DESCENDING। Bigger सबसे बड़ा, सबसे बड़ा बलून कौन सा है यहाँ पर, सबसे बड़ा जो होता है ये, तो यहाँ पर हम लोग को इस बार हमें वन नंबर उससे देना है जो बड़ा है। तो बड़ा कौन सा बलून है इसमें से, ये वाला, तो इस बार हमें ये वाला वन देना है ताकि हमें बिग से स्मॉल जाना है। इस बार, इस बार स्मॉल से बिग नहीं जाना है, बिग से स्मॉल, तो ये वन, इसके बाद वाला उससे थोड़ा छोटा ये वाला, यहाँ पर देंगे टू, उससे थोड़ा छोटा ये वाला थर्ड, उस सबसे छोटा फोर्थ।
इस वे में। अगर हम इस वे में सिखाएंगे तो बच्चों को अच्छा भी लगेगा और बच्चे जल्दी से कैच कर सकेंगे कि ASCENDING, DESCENDING या ग्रेटर, BIGGER, ग्रेटर और स्मॉलर क्या होता है। अभी थर्ड वाला देखते हैं। जैसे मैंने फ्लावर्स बनाए, बच्चों को पूछेंगे सबसे ग्रेटर कौन सा है, सबसे बड़ा कौन सा है, तो ये इसमें हम लोग जो सबसे बड़ा उसको इस बार वन नंबर देंगे, तो वन, इससे थोड़ा छोटा ये वाला तो हम इसे देंगे टू, इससे छोटा ये वाला फ्लावर तो ये देंगे थ्री, और सबसे छोटा ये वाला फोर। जब ग्रेटर में आ गए तो हमने कैसे किया, पहले बड़े को वन नंबर दिया, पर यही जब स्मॉलर में आते हैं हम क्या करते हैं, स्मॉलर में अगर हम लोग को, हम लोग बच्चे के पूछे कि बताओ अभी स्मॉलर को वन नंबर देना है तो कौन सा वाला आ जाएगा वन, ये आ जाएगा वन, ये टू आ जाएगा, ये वाला फ्लावर थ्री आ जाएगा और ये वाला फोर आ जाएगा। इसका मतलब ये हो गया मेरा DESCENDING ऑर्डर, ये जो मैंने किया ग्रेटर वाला, और ये वाला हो गया मेरा ASCENDING ऑर्डर कि मैंने फ्लावर्स को सबसे पहले स्मॉलर टू बिगर बोला, स्मॉलर से बिगर, और ये मैंने बिगर टू स्मॉलर कहा, बिगर टू स्मॉलर उसे कहते हैं बिगर टू स्मॉलर, उसको कहते हैं DESCENDING, और स्मॉलर टू बिगर उसे कहते हैं ASCENDING। ये एक pictures के थ्रू दिया है। अब हम प्रॉब्लम्स के थ्रू देते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल दिया, स्मॉलर यानी ASCENDING, ग्रेटर यानी DESCENDING। अब मुझे बच्चों को बोलना है कि अभी सबसे जो ASCENDING मतलब होता है पहले छोटा नंबर लो, फिर उसके बाद थोड़ा बड़ा, फिर उसके बाद थोड़ा बड़ा, फिर उसके बाद थोड़ा बड़ा। तो बच्चे कैसे करेंगे ASCENDING में, पहले सबसे छोटा कौन सा नंबर बच्चे बताएंगे टू, उससे बड़ा सिक्स, उससे बड़ा फोर, फिर लास्ट में सबसे बड़ा एट, ASCENDING। और यही बच्चों को अगर मैं पूछूँ DESCENDING, बड़ा जो आता है उससे पहले लिखिए, फिर उसके बाद छोटा छोटा नंबर जाओ, तो बच्चे लिखेंगे बड़ा नंबर कौन सा है एट, उसके बाद है फोर, उसके बाद है सिक्स, उसके बाद है टू, इस तरह से। और सेकंड वाला भी देख लेते हैं। अब यहाँ पर बच्चों को पूछूंगी सबसे छोटा कौन सा है, ASCENDING means small to big, small से बिग, तो बच्चे बोलेंगे स्मॉलर नंबर है टू, उसके बाद है फाइव, उसके बाद है सेवन, फिर उससे बड़ा है टेन। DESCENDING में इसका उल्टा क्या, बिग टू स्मॉल, बिग से स्मॉल। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले टेन, फिर सेवन, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा। इस तरह से हम अगर बच्चों को सिखाएंगे तो बच्चों को अच्छे समझ में आएगा कि कैसे ASCENDING ऑर्डर और DESCENDING ऑर्डर किस तरह से हमें करना है। ये pictures के थ्रू अगर हम बच्चों को सिखाते हैं तो। उम्मीद है कि आपको मेरा ये video पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर आप नए हो मेरे चैनल में। Thanks for watching, happy learning.